हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का Rekha ki duniya में। और अभी टाइम लगभग ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे का हो रहा है। मैं ध्रुव को यहाँ पे थोड़ी बहुत देर पढ़ा रही थी और नाश्ता करने के बाद का ये टाइम है। तो जो ब्लॉग मैं कल का एंड की थी ना, जहाँ से वहीं से दूसरा ब्लॉग शुरू कर दिया था। तो एक ही ब्लॉग में ना लंच और नाश्ता मैं शेयर करती हूँ तो ब्लॉग बहुत लंबा हो जाता है। तो चलिए आज मैं बनाऊंगी बहुत ही मज़ेदार सी लंच थाली। और सबसे पहले तो जी आप सभी को बहुत सारा thank you. कल वाली जो मेरी वीडियो थी स्प्रिंग रोल वाली, उसमें बहुत सारे आप सबने सजेशन दिए और वो जो recipe थी ना थोड़ी सी मेरी बिगड़ गई थी, बस इस वजह से कि वो खुल गई थी और उसका जो पानी था ना वो सूख गया था। तो अभी मैं जा रही थी किचन में, उससे पहले थोड़ा जो टाइम है वो अपना ध्रुव के साथ मैं यहाँ पे स्पेंड कर रही हूँ, इसे थोड़ा बहुत पढ़ा रही हूँ। और पढ़ लेता है ध्रुव, बहुत अच्छे से पढ़ता है, सारे हिंदी इंग्लिश के जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं ना वो बहुत ही अच्छे से बता देता है। और इसकी आँख में अभी कुछ चला गया था तो बस वही मैं निकालने की कोशिश कर रही हूँ और निकल भी गया था, लेकिन थोड़ा सा पेन हो गया था इसे बाद में। जो कपड़ा है ना वो थोड़ा सा वैसे चिकना सा है मेरी साड़ी का, तो उसकी वजह से उसका आँख ना छिल गई थी ज़रा सी।
No. दीदी
हाँ।
मैं दीदी बनाएगा दीदी।
A four, A four, B four, C four, D four, E four, F four, G four.
Apple, ball, cat, dog, cat, fish.
और सब कुछ बोलता है, एकदम साफ बोलता है, लेकिन जैसे ही मैं कैमरा इसके आगे लगाती हूँ ना आप सबको सुनवाने के लिए, तभी बस बोलना बंद कर देता है और मुझे भी चुप करा देता है कि मम्मा नहीं बोलो अब, अब बेबी थक गया, ऐसे बोल के और बस चुपा देता है। और मैं ध्रुव को ना दूध वूध पिला के और उसे सुला के आ गई हूँ, लेकिन बीच बीच में उसे देखती भी रहती हूँ। तो जी मैं किचन में आ गई हूँ। जो मैंने दाल पीस के रखी थी ना आ, कल वाले परसों वाले ब्लॉग में आप सबको दिखाई थी, तो मैं ये रात को पीस के रख दी थी और ये दूसरा दिन है, मतलब सुबह है, अभी ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे का टाइम था समथिंग। तो मैं लंच की तैयारी यहाँ कर दी थी। तो उड़द दाल मैंने ये रात को पीस के रख दी थी फ्रिज में और मैंने इसमें नमक और हल्दी डाल दी है थोड़ी सी, और बस इसके ना बड़े बनाऊंगी। और आज आप सभी को मेरी तरफ से दही बड़ों की दावत है, तो आ जाइएगा किस किस को पसंद है दही बड़े खाने। तो चलिए बनाना अभी शुरू करती हूँ। सबसे पहले सबसे जो पहला प्रोसेस है वो है दाल को फेंटने का। इसको अच्छे से फेंटेंगे और सबसे बढ़िया प्रोसेस ये होता है कि अगर दाल आपकी पानी में तैर जा रही है ना, तो मान लीजिए आपका जो बैटर है वो एकदम परफेक्ट है दही बड़े बनाने के लिए। और एक लास्ट ब्लॉग में ना कभी मैंने दही बड़े शेयर किए थे आप सभी से, तो उसमें एक सिस्टर ने मुझे कमेंट किया था कि आपके जो दही बड़े हैं वो दही बड़े कम और जो कड़ी वाले पकौड़े होते हैं ना वो ज़्यादा लग रहे हैं। तो वो इसलिए कह रही थी ऐसा क्योंकि मेरे जो दही बड़े हैं उनका साइज़ छोटा होता है और मुझे छोटा ही साइज़ ज़्यादा अच्छा लगता है। क्योंकि छोटे दही बड़े से क्या होता है ना, अगर किसी को कम खाने का मन हो तो आराम से हम ले सकते हैं और साइज़ मुझे छोटा ही पसंद आता है वैसे भी और हस्बैंड को भी छोटा ही पसंद आता है। ज़्यादा बड़े बड़े दही बड़े ज़्यादा मुझे अच्छे नहीं लगते, वो एकदम फैस से जाते हैं। तो मैं छोटे छोटे ही बनाती हूँ शुरू से ही। और यहाँ देखिए दही बड़े एकदम परफेक्ट बन रहे हैं और ऑयल में जाके ना फूल जा रहे हैं एकदम गोलगप्पे की तरह। तो इससे क्या होता है, आपकी दाल जो है वो बहुत ही अच्छे से फेंट ली गई है, इसका ये मतलब होता है। तो चलिए फटाफट से सारे दही बड़े मैंने अभी तल लिए हैं और इधर मैंने निकाल ली है mix veg, तो साथ में mix veg बनाऊंगी आज और बहुत ही बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने सारी सब्जियों को अच्छे से काट लिया है, दो चार आलू ले लिए हैं इसमें और उनको भी मैंने छील लिया है, दो मीडियम साइज़ की प्याज ले ली हैं और जो स्प्रिंग रोल मैंने बनाए थे ना उसमें से थोड़ा सा जो तड़का मैंने बचाया था तो वो अभी रखा हुआ है प्लेट में, आप देख सकते हैं, तो उसको भी मैं सब्ज़ी में ही डाल दूँगी। तो यहाँ जो सब्ज़ी है उसको फटाफट से चॉप कर ले रही हूँ, सारी सब्जियों को एक साथ चॉप कर लिया है मैंने और इनको अच्छे से अभी पानी में धुल दूँगी। और पहले तो मैं सोच रही थी कि खिचड़ी बनाऊंगी, लेकिन ये जो सब्जियां थी ना बैंगन और शिमला मिर्च, इसको कम से कम पंद्रह दिन हो गए थे फ्रिज में रखे हुए, तो मैंने सोचा चलो recipe ही बना लेते हैं और शाम को हो जाएगी सब्जी, साथ में दही बड़े बनाऊंगी। तो आज की जो recipe है मोस्टली हसबैंड की फेवरेट होने वाली है, खासकर जो दही बड़े हैं उनको बहुत बहुत पसंद है दही बड़े। दही बड़े देखते ही उनके चेहरे का जो नूर है ना वो ऐसे चमकता है कि बस देखने लायक होता है। और आ, मतलब दही बड़े देखते ही इतने खुश हो गए थे कि शाम को उन्होंने डिनर भी नहीं किया था दही बड़े के चक्कर में कि दही बड़े ही खाऊंगा शाम को, रोटी सब्जी कुछ भी नहीं खाऊंगा। जितने भी दही बड़े थे ना वो शाम को हसबैंड ने सारे फिनिश कर दिए थे, इतने सारे मैंने दही बड़े बनाए थे। और यहाँ जो मिक्स सब्ज़ी है ना उसका तड़का मैंने भून लिया था, लहसुन प्याज अदरक हरा मिर्च और थोड़ा सा ग्रीन चिली डाल के। उसके बाद मैंने सारी सब्जियों को एक साथ डाला है। इस तरह से आप mix veg बनाएंगे ना तो बहुत ही कम ऑयल में बन जाएगी। और बहुत सारे मैंने लेडीज़ों को देखा है कि पूरा फ्राई करती हैं तेल में mix veg को, उसके बाद तड़का लगाती हैं। अगर आप इस तरह से mix veg बना के खाओगे ना एकदम होटल वाली mix veg लगेगी और ज़रा सा भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि इसका टेस्ट चेंज है या इसमें कम ऑयल है। यकीन मानिए बहुत कम ऑयल में आप mix veg को एक बहुत ही बढ़िया टेस्ट दे सकते हो। और देखिए ऊपर से ना मैंने सारे मसाले ऐड किए हैं। पहले मैंने सब्जियों को लगभग पाँच सात मिनट तक इनको अच्छे से भुना है, उसके बाद सारे मसाले इसमें डाल के ना और अब मसालों के साथ ही इसे सूखा पकाएंगे। यकीन मानिए ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, आप इसे कुलचे के साथ भी खा सकते हो।
तो यहाँ मैं अभी धीमी धीमी आंच पे उसे पकने दूँगी और इधर गरम कर लेती हूँ बड़े के लिए पानी। तो हल्का गरम पानी करूँगी, ज़्यादा गरम नहीं करूँगी। बहुत सारे लोग इसको मतलब छौंक के बनाते हैं पानी को और फिर उसमें डिप करते हैं। और हमारे यूपी में क्या होता है ना, हमारे यूपी में जिस तरह हम दही बड़े बनाते हैं ना, इसी तरह से हमारे यहाँ चंदियाँ बनाई जाती हैं और उनको चंदियाँ बोला जाता है। दही बड़े जैसी कोई चीज़ नहीं बनती हमारे यूपी में और वहाँ की फ़ेमस होती है, यूपी बिहार की फ़ेमस है चंदिया recipe. तो बस इसी तरह से बनती है और हमारे यहाँ पे इसको जो पानी होता है ना, इसको हींग और जीरे का तड़का लगाया जाता है, मतलब छोका लगाया जाता है और उसी में मट्ठा डाल के छौंका हुआ और फिर उसको धुंगारा जाता है। फिर उसमें जो उड़द दाल की चंदियाँ होती हैं ना, कचौरी जैसी बनी होती हैं, वो बड़े जैसे नहीं होती, तो बस उन्हीं को डाल के बहुत ही मज़ेदार सी recipe बनती है और तीज त्योहारों पे सबसे ज़्यादा फेमस होती है वो। तो मैं उसी तरह से दही बड़े बना रही हूँ एकदम अलग तरीके से, क्योंकि फिर सब्सक्राइबर ना कमेंट करते हैं कि दही बड़े ऐसे नहीं बनते, दही बड़े वैसे बनते हैं, ये दही बड़े नहीं होते हैं, ये वो है, ये वो है, ऐसे मतलब कमेंट करते हैं। तो देखिए सबका अपना एक अलग तरीका होता है हर चीज़ को बनाने का। ज़रूरी नहीं है कि आप कैसे बना रहे हो और वैसे ही आपको उस वीडियो में देखने को मिले, हर कोई अपना अपना तरीका शेयर करता है। तो ये मेरा तरीका है दही बड़े बनाने का और मैं कई तरीके से बना लेती हूँ वैसे तो, लेकिन आज जो तरीका बना बता रही हूँ ना बनाना, ये मैंने पहले कभी नहीं बनाया आप सबके सामने। हमारे मेरे मायके में बनता है इस तरह से, चंदियाँ बनती हैं, दही बड़े नहीं बनते। तो मैंने दही को फेंट के पतला कर लिया है, उसमें सारे मसाले डाल दिए हैं, भुना हुआ जीरा, हींग वगैरह सब कुछ डाल के। और अब मैं इसमें सरसों के तेल का छोंका लगाऊंगी और इसमें मैंने डाल दिया है हींग और जीरा तेल में, और बस इसको थोड़ा सा भून लूँगी और उसके बाद इसे दही में इसको छौंका लगा दूँगी। दही को एकदम मट्ठे टाइप बना दिया है मैंने, मतलब थोड़े से दही को और पानी डाल के थोड़ा सा एकदम उसको फेंट दिया है, मतलब छाछ बना दिया है एकदम। और फिर जितने भी दही बड़े थे ना, उनको 10 मिनट मैंने पानी में डुबो के रखा है। पानी में मैंने डाला था हींग और नमक और उसी में उसको डुबो के रख दिया है। सारा ऑयल इन्होंने छोड़ दिया है और सॉफ्ट हो गए हैं 10 मिनट में ही। और सारे दही बड़े मैं एक साथ ही देखिए मट्ठे में मैंने डाल दिए हैं। इससे क्या होगा, आपको बार-बार दही बड़े सर्व नहीं करने पड़ेंगे और यकीन मानिए इतने बढ़िया लगते हैं खाने में। आप कभी भी इस तरह से लेके दही बड़े खा सकते हैं। और एक बार में ही मैं सारा काम करके रख देती हूँ फ्रिज में, जब भी खाने होते हैं बस हाथों हाथ निकालो और खाओ। मसाले सारे डले हुए हैं, सॉसेस वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं पसंद है तो मत डालिए। इधर सब्जी भी बन के तैयार हो गई है और अब मैं फटाफट रोटियां सेक ले रही हूँ। तो आज का जो मेरा लंच है वो सुपर टेस्टी है एंड ऑल टाइम हसबैंड का फेवरेट है, ख़ासकर दही बड़े। और आज उनके लिए सरप्राइज़ हैं ये दही बड़े, उनको बिल्कुल भी नहीं पता है कि आज मेरे किचन में बनेंगे दही बड़े। और कल एक सब्सक्राइबर मुझसे कह रही थी आ, मतलब जो मेरी एक वीडियो आई थी ना, मैंने उसमें कुछ हेटेड कमेंट का रिप्लाई किया था।
रात का जो मेरा रूटीन आया था तो उसमें एक सिस्टर मुझे कह रही थी कि आप लोगों की बातों पे ध्यान मत दीजिए और आप ना अपना जो किचन का सामान आपने मंगवाया है उसको सेट करके दिखाइए। तो हाँ मैं बहुत जल्दी करने वाली हूँ, लेकिन ये सब उतना आसान नहीं है जितना आसान मतलब आप सबको लगता है। मेरे लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि फैमिली मैटर्स कुछ ऐसे होते हैं ना कि हम अपने हिसाब से कुछ भी नहीं कर सकते। तो बस ये अब आप समझ जाइए कि मैं इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं आपको बता सकती यहाँ पे। तो अभी मैं हस्बैंड से इस बारे में डिस्कस करूँगी कि उन्होंने मतलब वो कर, मेरा साथ देंगे नहीं देंगे इस काम में। तो बस तभी आप सबको पता लगेगा और बहुत जल्दी आपको मुझे लगता है कि गुड न्यूज़ मिलेगी मेरे किचन को सेटअप के लिए, सेटअप होने के लिए। तो चलिए अभी जो दोपहर का लंच है वो मैं लगा लेती हूँ और हस्बैंड आ गए हैं तो मैंने अपना लंच और हस्बैंड के लिए और ध्रुव के लिए रखी हुई थी रात वाली तहरी बची हुई। तो उसी को ना मैंने गरम कर लिया, लेकिन उसने बिल्कुल नहीं खाई थी तो बस हम दोनों ने ही दही बड़ों के साथ इसे खा लिया था, वेस्ट नहीं किया था बिल्कुल भी। और यहाँ मैंने भर भर के लिए हैं दही बड़े तो दही बड़े बहुत पसंद आते हैं सभी को तो इसीलिए बड़ी बड़ी कटोरियों में मैंने भर भर के डाले हैं। और आज की जो मोस्ट इम्पोर्टेंट recipe ये दही बड़े हैं, बिल्कुल अलग स्टाइल में मैंने बनाए हैं, किसी भी तरह की चटनी, सॉसेस की आपको ज़रूरत नहीं है इसके साथ खाने की। तो चलिए आशा करती हूँ आप सभी को आज का मेरा जो लंच ब्लॉग है वो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर कीजिएगा। और मेरी किचन को लेके काफ़ी सारे सब्सक्राइबर मुझे कमेंट कर रहे हैं कि आप जल्दी से अपना किचन सेट कीजिए, तो मैं जल्दी ही आप सबको गुड न्यूज़ दूंगी। तो चलिए ये ब्लॉग का मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ, मिलूंगी आप सभी से कल एक और अच्छे से ब्लॉग में। और देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं दही बड़े। तो चलिए दोस्तों आ जाइए आप सब भी, मैं मिलती हूँ एक और ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all and Har Har Mahadev.